जय हिंद दोस्तों, मैं मंगेश पवार, Pawar Military Academy के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज आप सभी के लिए फिर एक सामान्य विज्ञान की लाइव क्लास लेकर आए हैं दोस्तों, जिसमें आपको मिलेंगे सामान्य विज्ञान के टॉप 20 क्वेश्चन दोस्तों, जो इंडियन आर्मी में बार बार पूछे जाते हैं दोस्तों। और ये जो क्वेश्चन है ये IMP notes है दोस्तों, खासकर मेरी जो पर्सनल अकेडमी की नोट्स है ये मैं आप सभी को पढ़ा रहा हूँ दोस्तों, क्योंकि आपका भी सिलेक्शन आने वाली सेना भर्ती में होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो आप सभी को बता दूं कि अगर आप चैनल पर नए हो तो जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सेट कर दो दोस्तों, ताकि आने वाले हर सेना भर्ती से संबंधित और पूरे भारत में जो आर्मी के ट्रेनिंग सेंटर है दोस्तों, वहां पर जो रिलेशन भर्ती होती है उसकी सही जानकारी आप सभी तक हम इसी यूट्यूब चैनल के माध्यम से पहुँचाते हैं दोस्तों। इसीलिए चैनल को एक बार जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सेट कर दो दोस्तों। तो ज़्यादा देर ना करते हुए आज की क्लास को हम शुरू करेंगे। जय हिंद दोस्तों, आप जैसे कि आप सभी को बता दूं दोस्तों कि आज के क्लास में हम क्या देखने वाले हैं दोस्तों, इंडियन आर्मी स्पेशल सामान्य विज्ञान दोस्तों। और ये जो होंगी दोस्तों तो GS seat number 3 होंगी दोस्तों, क्योंकि इसके पहले आप सभी के लिए दोस्तों सामान्य ज्ञान एवं सामान्य विज्ञान के हमने दो दो सीटें करवा दी है दोस्तों। सामान्य ज्ञान की दोस्तों 3 सीटें हो चुकी है, क्योंकि सुबह हमारी क्लास 9 बजे होती है और रात को दोस्तों यानी इस वक्त हमारी क्लास यानी 8 बजे होती है दोस्तों। ये हमारे क्लास का डेली का शेड्यूल है, आप अच्छी तरह से याद रख लो और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को भी शेयर करो दोस्तों इस क्लास के बारे में, ताकि उनका भी आर्मी में सिलेक्शन होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो ज़्यादा देर ना करते हुए आज का हमारा पहला क्वेश्चन देखते हैं। तो जय हिंद दोस्तों, हमारा पहला क्वेश्चन है कि एक विद्युत बल्ब को 220 वोल्ट से जलाया हुआ है, विद्युत प्रवाह 0.50 एम्पियर है, तो बल्ब में पावर कितनी होगी दोस्तों? तो 100 वोल्ट, 110 वोल्ट, 120 वोल्ट या इनमें से कोई नहीं। तो जल्दी से जल्दी लाइव चार्ट में इसका सही जवाब बताओ दोस्तों। आप सभी को बता दूं ये सवाल करने पर 110 वोल्ट आएगा दोस्तों। कितना आता है यह? 110 वोल्ट दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिकनगुनिया कैसे फैलता है दोस्तों? चिकनगुनिया कैसे फैलता है? मकड़ी के काटने से, चूहे के काटने से, मक्खी के काटने से या मच्छर के काटने से? तो जल्दी से जल्दी लाइव चार्ट में इसका सही जवाब बताओ दोस्तों कि चिकनगुनिया कैसे फैलता है। तो आप सभी को बता दो दोस्तों, चिकनगुनिया मच्छर के काटने से फैलता है दोस्तों। किसके काटने से फैलता है? तो मच्छर के काटने से। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इनमें से कौन प्रदूषक नहीं है? इनमें से कौन प्रदूषक नहीं है? SO2, CO, CO2 या N2O दोस्तों। तो जल्दी से जल्दी लाइव चार्ट में इसका सही जवाब बताओ दोस्तों कि इनमें से कौन एक प्रदूषक नहीं है। तो आप सभी को बता दो दोस्तों, जो N2O होता है दोस्तों, यह एक प्रदूषक नहीं है दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नांकित में से स्केलर मात्रा कौन सी है दोस्तों? निम्नांकित में से स्केलर मात्रा कौन सी है? विद्युत क्षेत्र, वेग, कोणीय संवेग या विद्युत विभव। तो जल्दी से जल्दी लाइव चार्ट में इसका सही जवाब बताओ दोस्तों कि निम्नांकित में से स्केलर मात्रा कौन सी है। तो आप सभी को बता दो दोस्तों विद्युत विभव, ऑप्शन नंबर डी होगा दोस्तों इसका, विद्युत विभव। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि सोडा पानी बनाते समय किस गैस का प्रयोग होता है? सोडा पानी बनाते समय दोस्तों किस गैस का प्रयोग होता है? Sulphur, carbon dioxide, carbon monoxide या कार्बन का। तो जल्दी से जल्दी लाइव चार्ट में इसका सही जवाब बताओ दोस्तों कि सोडा पानी बनाते समय किस गैस का प्रयोग होता है। तो आप सभी को बता दूं दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड का। किसका प्रयोग होता है दोस्तों? कार्बन डाइऑक्साइड का। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से अदिश राशि कौन सी है दोस्तों? निम्न में से अदिश राशि कौन सी है? गति, बल, त्वरण या इनमें से कोई नहीं। तो जल्दी से जल्दी लाइव चार्ट में इसका सही जवाब बताओ दोस्तों कि निम्न में से अदिश राशि कौन सी है। तो आप सभी को बता दो दोस्तों, आर्मी में यानी जो आप इंडियन आर्मी की तैयारी करते हो दोस्तों, और खासकर सोल्जर जीडी और टीडीएन में दोस्तों अदिश राशि और सदिश राशि से बहुत से क्वेश्चन पूछे जाते हैं दोस्तों। अगर आपको अदिश राशि और सदिश राशि अच्छी तरह से पता होंगी तो आपका एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा दोस्तों। और अगर आपको पता नहीं तो समझ लो कि आपका हर एक क्वेश्चन गलत ही जाएगा दोस्तों अदिश राशि एवं सदिश राशि के बारे में। मैं आपको आगे जाकर ये अदिश राशि और सदिश राशि ये भी एक स्पेशल चैप्टर पढ़ा दूंगा दोस्तों, क्योंकि एक अच्छा सा पॉइंट है। और इस पॉइंट में दोस्तों आप सभी को बता दूं, एक शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा दोस्तों मैं आप सभी को, जिससे कि आपको अदिश राशि और सदिश राशि आप जल्दी से देखते ही पहचान जाओगे कि कौन सी अदिश राशि है एवं कौन सी सदिश राशि है दोस्तों। ठीक है, तो हमारा क्वेश्चन क्या है कि निम्न में से अदिश राशि कौन सी है। तो आप सभी को बता दूं दोस्तों जो गति है यह अदिश राशि होती है दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीरा डैश डैश का बना होता है दोस्तों। शुद्ध बेरिलियम, शुद्ध कार्बन, शुद्ध सूर्य का प्रकाश या इनमें से कोई नहीं। तो जल्दी से जल्दी लाइव चार्ट में इसका सही जवाब बताओ दोस्तों कि हीरा किसका बना होता है। तो आप सभी को बता दो दोस्तों हीरा शुद्ध कार्बन का बना होता है दोस्तों। किसका बना होता है दोस्तों हीरा? तो यह शुद्ध कार्बन का बना होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड्डियों का अध्ययन कहाँ जाता है दोस्तों? हड्डियों का अध्ययन कहाँ जाता है किसको दोस्तों? आर्निथोलॉजी को, ओस्टियोलॉजी को, पेलेंटोलॉजी को या हिस्टोलॉजी को। तो जल्दी से जल्दी लाइव चार्ट में इसका सही जवाब बताओ दोस्तों कि हड्डियों का अध्ययन को क्या कहा जाता है। तो आप सभी को बता दूं दोस्तों कि हड्डी के अध्ययन को ऑस्टियोलॉजी कहा जाता है दोस्तों। क्या कहा जाता है? ओस्टियोलॉजी या ऑस्टियोलॉजी दोस्तों।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से बिजली का सबसे अच्छा चालक कौन सा है? निम्न में से बिजली का सबसे अच्छा चालक कौन सा है? तांबा, चांदी, लोहा या स्टील? तो जल्दी से जल्दी लाइव चैट में इसका सही जवाब बताओ दोस्तों कि निम्न में से बिजली का सबसे अच्छा चालक कौन सा है। तो आप सभी को बता दो दोस्तों कि निम्न में से बिजली का सबसे अच्छा चालक चांदी है दोस्तों। क्या है दोस्तों बिजली का सबसे अच्छा चालक? तो चांदी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बेकिंग सोडा का सूत्र क्या है? NaHCO3, Na2HC2O दोस्तों, या NaH4CO3 या NaH2 या CO2 दोस्तों। तो जल्दी से जल्दी लाइव चैट में इसका सही जवाब बताओ दोस्तों कि बेकिंग सोडा का सूत्र क्या है। तो जल्दी से जल्दी पहले मुझे आप इस कमेंट में इसका यानी दोस्तों लाइव चैट में इसका सही जवाब बताओ, क्योंकि आप सभी को बता दूं कि आर्मी में दोस्तों यह जो सूत्र होते हैं यानी रासायनिक सूत्र पूछे ही जाते हैं दोस्तों। जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट यानी रासायनिक सूत्र होते हैं दोस्तों जिनके सूत्र आप सभी को पूछे जाने वाले हैं, इसका भी मैं आप सभी को एक चैप्टर पढ़ा ही दूंगा दोस्तों, जिससे कि आपको आने वाले सेना भर्ती में हर एक क्वेश्चन आपका अच्छी तरह से आपको याद रह सके और आप आने वाली सेना भर्ती में फौजी बन जाओ दोस्तों। ठीक है, सिर्फ एक बार याद रखना, जो भी मैं आप सभी को पढ़ाऊँगा वो सब अच्छी तरह से याद कर लिया करो दोस्तों, नहीं तो आज क्लास होती है आज याद कर लोगे और अगर कल पूछे गए तो आप कल भूल जाओगे। तो इस तरह से ना करो दोस्तों, बार बार ये क्लास पूरी होने के बाद एक दो बार और क्लास देखा करो, जिससे कि आपका वो क्वेश्चन अच्छी तरह से याद रह जाए दोस्तों। तो क्या होता है दोस्तों बेकिंग सोडा का सूत्र? तो आप सभी को बता दूं कि बेकिंग सोडा का सूत्र दोस्तों NaHCO3 होता है दोस्तों। क्या होता है? NaHCO3, option number ये दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, धरती पर सबसे ज़्यादा कौन सी धातु पाई जाती है दोस्तों? धरती पर सबसे ज़्यादा कौन सी धातु पाई जाती है? सोडियम, कैल्शियम, एल्यूमिनियम या लोहा? तो जल्दी से जल्दी लाइव चैट में इसका सही जवाब बताओ दोस्तों कि धरती पर सबसे ज़्यादा कौन सी धातु पाई जाती है। तो आप सभी को बता दो दोस्तों कि धरती पर सबसे ज़्यादा एल्यूमिनियम पाया जाता है दोस्तों। क्या पाया जाता है? तो एल्यूमिनियम दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन का मुख्य घटक क्या है दोस्तों? हीमोग्लोबिन का मुख्य घटक क्या है? प्रोटीन, लोहा, वसा या विटामिन? तो जल्दी से जल्दी लाइव चैट में इसका सही जवाब बताओ दोस्तों कि हीमोग्लोबिन का मुख्य घटक क्या है। तो आप सभी को बता दो दोस्तों, हीमोग्लोबिन का मुख्य घटक लोहा होता है दोस्तों, आयरन दोस्तों। क्या होता है? लोहा दोस्तों। ये अच्छी तरह से याद कर लो।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से कौन यौगिक है? निम्न में से कौन यौगिक है? दूध, पानी, हवा या पीतल। तो जल्दी से जल्दी लाइव चार्ट में इसका सही जवाब बताओ दोस्तों कि निम्न में से कौन यौगिक है। तो आप सभी को इसका जवाब देने से पहले बताना चाहता हूं दोस्तों कि मैंने देखा है कि बहुत से अभ्यर्थियों को दोस्तों ये साइंस के क्वेश्चन समझ में नहीं आते, क्योंकि दोस्तों जीके के क्वेश्चन तो उनको अच्छी तरह से समझ में आ जाते हैं, लेकिन साइंस के क्वेश्चन जल्दी समझ में नहीं आते हैं। तो ऐसे अभ्यर्थी को यानी जैसे कि दोस्तों ऐसा अगर किसी के साथ होता है कि उनको साइंस के क्वेश्चन जल्दी याद नहीं होते, तो उनको कहना चाहता हूँ दोस्तों इन क्वेश्चन पर ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करो, क्योंकि दोस्तों हम अगर पहले से ही हमारी यानी दोस्तों अगर हमने साइंस की तरफ ध्यान ज़्यादा नहीं दिया होता या नहीं दिया है, इसलिए ये दिक्कत होती है दोस्तों। अगर हमने ध्यान दिया होता तो आज हमें ये क्वेश्चन एक बार में ही अच्छी तरह से याद हो जाते। तो जिसके साथ ही एक प्रॉब्लम होती है दोस्तों, उनको कहना चाहता हूँ कि आप बार बार इन क्वेश्चन को देखा करो, याद किया करो, ताकि आपको ये अच्छी तरह से याद हो जाए। यही एकमात्र उपाय है दोस्तों इस पर, बाकी कोई सा भी शॉर्टकट आप नहीं यूज़ कर सकते क्योंकि शॉर्टकट नहीं है दोस्तों, ठीक है। तो जल्दी से जल्दी निम्न में से कौन यौगिक है इसका लाइव चार्ट में मुझे जवाब बताओ दोस्तों। आप सभी को बता दूं कि निम्न में से पानी जो होता है दोस्तों यह यौगिक नहीं है दोस्तों, पानी जो होता है यह यौगिक नहीं है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बुलेट प्रूफ ग्लास की बाहरी परत मोटे कांच की बनी होती है और भीतरी परत दोस्तों किसकी बनी होती है? स्टील, स्टेनलेस स्टील, पॉलीकार्बोनेट या क्रोमियम प्लेट। तो जल्दी से जल्दी लाइव चार्ट में इसका सही जवाब बताओ दोस्तों कि बुलेट प्रूफ ग्लास की बाहरी परत मोटे कांच की बनी होती है तो भीतरी परत किसकी बनी होती है दोस्तों? तो आप सभी को बता दूं दोस्तों यह पॉलीकार्बोनेट की बनी होती है दोस्तों। भीतरी परत किसकी बनी होती है? पॉलीकार्बोनेट की। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सबसे छोटे नाभिक वाला तत्व कौन सा है दोस्तों? सबसे छोटे नाभिक वाला तत्व कौन सा है? एच, HE, LI या सी दोस्तों। तो जल्दी से जल्दी लाइव चार्ट में इसका सही जवाब बताओ दोस्तों कि सबसे छोटे नाभिक वाला तत्व कौन सा है। तो आप सभी को बता दूं दोस्तों कि सबसे छोटे नाभिक वाला तत्व HE होता है दोस्तों। क्या होता है? HE दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जल में घुलनशील विटामिन होते हैं। जल में घुलनशील विटामिन होते हैं विटामिन ए बी एवं सी, विटामिन बी एवं सी या विटामिन सी एवं डी दोस्तों, या इनमें से कोई नहीं। तो जल्दी से जल्दी लाइव चार्ट में इसका सही जवाब बताओ दोस्तों कि जल में घुलनशील विटामिन कौन से है। तो आप सभी को बताना चाहता हूं दोस्तों, ऑलरेडी मैंने विटामिन करके एक चैप्टर हमारे इसी यूट्यूब चैनल पर पढ़ाया है दोस्तों आप सभी के लिए। अगर अभी तक आपने वो नहीं देखा है तो ये क्लास पूरी होने के बाद ज़रूर देखना दोस्तों, क्योंकि इंडियन आर्मी के एग्जाम में विटामिन से संबंधित एक क्वेश्चन पूछा ही जाता है दोस्तों। और उसमें मैंने जो ये जल में घुलनशील एवं वसा में घुलनशील जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं दोस्तों आर्मी के एग्जाम में, इनकी शॉर्ट ट्रिक बताई दोस्तों। जैसे कि कीड़ा एक आपको शॉर्ट ट्रिक बताई थी दोस्तों मैंने, KEDA करके, ठीक है। तो इस तरह से शॉर्ट ट्रिक से भी मैं आप सभी को पढ़ाता हूं दोस्तों, जिससे कि आपका क्वेश्चन अच्छी तरह से याद रह जाए। अगर आप वो क्लास देखते हो तो आप इस क्वेश्चन का जवाब अच्छी तरह से देख सकते हो दोस्तों, यानी दे सकते हो, ठीक है। तो आप सभी को बता दूं दोस्तों कि जल में घुलनशील विटामिन कौन से है, तो जल में घुलन विटामिन दोस्तों विटामिन बी एवं सी है दोस्तों। कौन से है दोस्तों जल में घुलन विटामिन? तो घुलनशील विटामिन दोस्तों विटामिन बी एवं विटामिन सी है दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विटामिन वसा में घुलनशील नहीं है दोस्तों? निम्न में से कौन सा विटामिन वसा में घुलनशील नहीं है? Vitamin A, vitamin B, vitamin E या विटामिन के। तो जल्दी से जल्दी लाइव चार्ट में इसका सही जवाब बताओ दोस्तों कि निम्न में से कौन सा विटामिन जो यानी वसा में घुलनशील नहीं है। तो आप सभी को बता दूं दोस्तों विटामिन बी जो होता है यह वसा में घुलनशील नहीं होता है दोस्तों। कौन सा विटामिन जल यानी वसा में घुलनशील नहीं होता है दोस्तों? तो विटामिन बी। विटामिन या एक विटामिन करके जो चैप्टर है दोस्तों, आप एक बार देख लो, आपको ये सब कुछ अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा दोस्तों। आपको कौन सा भी आप कंफ्यूज में नहीं रहोगे दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चेहरे की कितनी अस्थियाँ होती है? चेहरे की कितनी अस्थियाँ होती है? 12, 30, 40 या 14 दोस्तों। तो जल्दी से जल्दी लाइव चार्ट में इसका सही जवाब बताओ दोस्तों कि चेहरे की कितनी अस्थियाँ होती है। तो आप सभी को बता दो दोस्तों चेहरे की कुल 14 अस्थियाँ होती है दोस्तों। कितनी अस्थियाँ होती है चेहरे की? तो 14 अस्थियाँ होती है दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में कुल हड्डियों की संख्या कितनी होती है? मानव शरीर में कुल हड्डियों की संख्या कितनी होती है? 206, 200, 201 या 220 दोस्तों। तो जल्दी से जल्दी लाइव चार्ट में इसका सही जवाब बताओ दोस्तों कि मानव शरीर में कुल हड्डियों की संख्या कितनी होती है। तो आप सभी को बता दो दोस्तों कि ये क्वेश्चन किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए दोस्तों, क्योंकि ये क्वेश्चन सबको पता होना चाहिए कि मानव शरीर में कुल हड्डियों की संख्या कितनी होती है दोस्तों, क्योंकि बचपन से लेकर अभी तक हम ये पढ़ते ही आ रहे हैं दोस्तों, और ये क्वेश्चन बहुत बार देखा है कि मानव शरीर में कुल हड्डियों की संख्या कितनी होती है। तो आप सभी को बता दूं दोस्तों कि मानव शरीर में कुल हड्डियों की संख्या 206 होती है दोस्तों। कितनी होती है दोस्तों मानव शरीर में कुल हड्डियों की संख्या? तो 206, ये अच्छी तरह से याद रख लो। हमारा लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों इस सीरीज का, मानव का हृदय एक मिनट में लगभग कितनी बार धड़कता है दोस्तों? मानव का हृदय एक मिनट में लगभग कितनी बार धड़कता है? 72 से लेकर 75 बार दोस्तों, 60 से लेकर 70 बार या 72 से लेकर 80 बार या 75 से लेकर 78 बार दोस्तों। तो जल्दी से जल्दी लाइव चार्ट में इसका सही जवाब बताओ दोस्तों कि मानव का हृदय एक मिनट में लगभग कितनी बार धड़कता है। तो आप सभी को बता दो दोस्तों, ये क्वेश्चन हर किसी को पता होना चाहिए दोस्तों इसका जवाब कि 72 से लेकर 75 बार लगभग दो यानी धड़कता है दोस्तों। ये अच्छी तरह से याद रख लो, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर हमारी आज की क्लास पूरी हो चुकी है दोस्तों। और ये जो क्वेश्चन थे ये टॉप यानी हमारे जो आईएमपी नोट्स होती है दोस्तों, उससे मैं लेकर ये क्वेश्चन आप सभी के लिए जो हमारा ये नोट्स है दोस्तों उसी से आप सभी को पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि आने वाली सेना भर्ती में आपका सिलेक्शन होना चाहिए दोस्तों। आपके सिलेक्शन ही हमारा सफलता होता है दोस्तों, ये अच्छी तरह से याद रख लो, क्योंकि अगर आप सिलेक्ट होते हो तो हम सफल हो गए, हम ऐसा समझते हैं दोस्तों। जिन अभ्यर्थियों की दोस्तों एग्ज़ाम है तो आप सभी को बताना चाहता हूं कि आने वाले अकरा यानी दोस्तों आज मैंने हमारे इसी यूट्यूब चैनल पर एक वीडियो बनाया दोस्तों कि आर्मी के एडमिट कार्ड के बारे में और एग्ज़ाम कब होगी। तो आप सभी को बताना चाहता हूं कि आर्मी की एग्ज़ाम दोस्तों आने वाली 31 अक्टूबर 2021 को होने वाली है दोस्तों। जिन भी अभ्यर्थियों की 28 फरवरी से लेकर अभी तक आर्मी की एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड होती आ रही है दोस्तों, उनके लिए एक खुशखबरी है कि उनकी एग्ज़ाम अब आने वाले 31 अक्टूबर 2021 को होगी दोस्तों। और ये कन्फर्म है, अब कैंसिल नहीं होगी दोस्तों, क्योंकि कैंसिल होने का कोई रीज़न अब नहीं रहा। अभी तक जो कैंसिल होती आ रही थी दोस्तों कोविड की वजह से, भारी बारिश की वजह से, ये बस ये दो ही कारण थे दोस्तों। लेकिन अब इसके बाद यानी 31 अक्टूबर को कोई रीज़न नहीं है दोस्तों क्या यानी पोस्टपोन करने के लिए। तो आपकी 100% दोस्तों 31 अक्टूबर 2021 को आर्मी की एग्ज़ाम हो जाएगी, ठीक है। और आपके जो ARO है दोस्तों, आप यानी जिस ARO से आप संबंधित है दोस्तों उस ARO में जाकर यानी अगर जिन अभ्यर्थियों ने रिलेशन भर्ती दी है दोस्तों, तो आप जहाँ यानी जिस सेंटर से रिलेशन भर्ती दी है उस सेंटर से आप संपर्क कर लो, आपको जल्द ही एडमिट कार्ड मिलना शुरू हो जाएंगे दोस्तों। आने वाले कुछ ही दिनों में आपको एडमिट कार्ड मिलना शुरू हो जाएंगे, ठीक है दोस्तों। तो अगर आपको इसी तरह से सेना भर्ती से संबंधित सही जानकारी चाहिए और आर्मी की क्लासेस रेगुलर चाहिए दोस्तों, तो हमारे चैनल पर हमेशा के लिए बने रहो दोस्तों, ताकि आपका आने वाली सेना भर्ती में सिलेक्शन हो जाए। जय हिंद, जय भारत, इंकलाब जिंदाबाद।